What's up everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो में हम लोग वन पीस के एपिसोड नंबर 392 को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाला है। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन दबा दो। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हैं, सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस एपिसोड के स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि जो किडनैपर्स है वो लूफी और उसके टीम के ऊपर हमला कर देता है उन लोगों को पकड़ने के लिए। लेकिन जो लूफी है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, वो एक एक करके सारे के सारे किडनैपर को गम गम पिस्तौल बोल बोल के मार रहा है। सब लोग कहते हैं कि ये बंदा तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, बाकी के बंदों के ऊपर हमला करो। हम लोग ब्रोक को देखते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, वो उन लोगों के शिप का म्यूजिशियन है, लेकिन उसका स्वॉर्डमैनशिप स्किल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। वो एक एक करके सारे के सारे बंदों को पेल रहा है। सब लोग कहते हैं कि स्केलेटन का प्रॉब्लम क्या है। दूसरी तरफ हम लोग देखते हैं चॉपर को, जो चॉपर है वो भी मॉन्स्टरस फॉर्म में आ जाता है और चार पांच बंदों को तो वो अकेले ही पेल रहा है। सब लोग कहते हैं कि इसके टीम के बाकी के लोग भी इतना ज्यादा स्ट्रांग है, ये कैसे हो सकता है। और उसके बाद एक बंदा कहता है कि मैं उस लड़की के ऊपर हमला करूंगा, लगता है वो बहुत ज्यादा कमजोर है। और उसके बाद ही हम लोग देखते हैं कि केमी के पास आ जाता है और वो केमी के ऊपर हमला करने ही वाला होता है। केमी बहुत ज्यादा डिफेंसलेस है, वहां पर आ रहा है हाची, लेकिन उससे पहले हम लोग देखते हैं लूफी वहां पर पहुंच जाता है और गम गम बजूका से उसको फोड़ देते हैं। भाई एक ही सेकेंड में हम लोग देखते हैं कि लूफी के टीम ने सारे के सारे लोगों को हरा दिया है, सब लोगों को पेल दिया है। सारे के सारे किडनैपर को हराने के बाद जो हाची है वो कहता है कि हम लोग को यहाँ पर रुकने की जरूरत नहीं, चलो हम लोग कोटिंग शॉप पे चलते हैं। सब लोग वहां से चले जाते हैं अपने बबल बाइक पे चढ़ के। और जो हाची है वो कहता है कि लूफी तुम तो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो, तुमने सब लोगों को बचा लिया। जो लूफी है वो कहता है कि मेरा पेट भरा हुआ है, ये लोग तो कुछ भी नहीं, अगर हजार बंदे भी आ जाते मैं सब लोगों को पेल देता। और उसके बाद वो लोग हंसते हुए वहां से जा रहे हैं। जिन किडनैपर्स को लूफी और उसके टीममेट ने मिलकर पीटा है वो लोग नीचे पड़े हुए हैं, कुछ लोग तो बेहोश भी है। उनमें से एक बंदा कहता है कि हम लोग उन लोगों को नहीं हरा पाएंगे, 300 मिलियन बाउंटी वाला बंदा अभी भी हमारे हाथ से बाहर है, लेकिन इस आइलैंड में बहुत बड़े बड़े बिग शॉट है, क्या हम लोग उन लोगों का मदद नहीं ले सकते। और उसके बाद एक बंदा कहता है कि एक सेकेंड, वो जो लड़की है मुझे पता है कि वो क्या है। और उसके बाद ही उसके दिमाग में एक आइडिया आता है, कहता है कि मैं अभी प्लान करने वाला हूँ। और ये वाला सीन यहीं पर कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम लोग लूफी और उसके टीममेट को देखते हैं, जो हाची है वो उन लोगों को एक नए ग्रोव आइलैंड पे ले आता है। सब लोग कहते हैं कि ये आइलैंड तो बहुत ज्यादा ऑफुल है, यहाँ पर एक भी दुकान खुला नहीं है, सारे के सारे दुकान टूटा हुआ है, रास्ते में भी एक बंदा नहीं है, दुकानों में भी कोई लोग नहीं है, ये ऐसा जगह क्यों है, यहाँ पर लोग क्यों नहीं है। जो हाची है वो कहता है कि ये एक लॉलेस लैंड है, यहाँ पर जो मरीन के लोग है वो लोग भी ज्यादा नहीं घुस पाते, जो पायरेट है, जो मरीन है, जो नॉर्मल लोग है, जो किडनैपर है, सब लोग एक दूसरे को मारते रहते हैं, जिसका पावर ज्यादा होता है वही यहाँ पर जिंदा रहता है। ये सुनने के बाद जो चॉपर है वो बहुत ज्यादा डर जाता है, कहता है कि पहले मुझे बता देता मैं जोरो और सांजी किसी ना किसी एक को ले आता। लेकिन जो लूफी है वो कहता है कि मैं हूं ना, कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पर बहुत सारे खतरनाक खतरनाक साइन भी है। लेकिन जो हाची है वो कहता है कि कोई बात नहीं, हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच गए, देखो हम लोग तेरह नंबर ग्रोव यार्ड पे पहुंच चुके हैं और यहाँ पर जो सबसे बड़ा मैनग्रोव है उसके रूट के ऊपर जो दुकान है वहां पर ही हम लोग को कोटिंग किया जाता है।
जो लूफी है वो कहता है कि वो कोटिंग करने वाला जो क्राफ्ट्समैन है, क्या वो भी फिशमैन है? जो हाची है वो कहता है कि नहीं, वो फिशमैन नहीं है, लेकिन मुझे पता नहीं कि वो लोग अभी भी व्यवसाय कर रहे हैं या फिर नहीं, क्योंकि उन लोगों के बिज़नेस यार्ड पे मैं दस साल पहले आया था, दस सालों में मैं एक बार भी नहीं आया। जो स्टारफिश है वो कहता है कि शॉप को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि वो लोग बहुत ज्यादा पैसे की डिमांड करेंगे, पैसों की ज्यादा डिमांड तो नहीं करेगा ना हाची। और उसके बाद जो चॉपर है वो कहता है कि लगता है वो लोग बहुत ज्यादा वायलेंट है, लेकिन जो हाची है वो कहता है कि नहीं, ये लोग बहुत ज्यादा अच्छे लोग हैं, वो लोग बहुत ज्यादा नाइस पीपल है, वो लोग किसी के साथ मारपीट भी नहीं करते। और उसके बाद ही वो रेली शेख की ऐसा नाम पुकारते पुकारते शॉप के अंदर घुसता है। जब वो शॉप के अंदर घुसता है सबसे पहले ही देखता है कि एक लड़की है जो बाकी के पायरेट को पेल रहा है। सब लोग वहां पर ही जम जाते हैं क्योंकि एक लड़की सारे के सारे पायरेट को अकेले धो रहा है। और ये जो शेकी है वो इस शॉप का ओनर है, इस बार का ओनर है और वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। कोई भी उसके शॉप के चीजों को खाने के बाद, उसके शॉप के लोगों के चीज यूज करने के बाद बिना पैसे दे के भाग नहीं सकता। वो सब लोगों को मार मार के पीट पीट के उन लोगों का पैसा कलेक्ट करती है, कोई भी बिना पैसे दे के यहाँ से भाग नहीं सकता। और वो पहले एक पायरेट हुआ करती थी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग भी है। और हची को देखने के बाद कहता है कि दस साल हो गए, हम लोग बहुत दिनों बाद मिले, आ जाओ, वेलकम वेलकम. और लूफी और बाकी के लोग भी अंदर आते हैं और जो लड़की है वो कहती है कि एक सेकंड रुको, मैं उन लोगों का खेल खत्म करता हूँ। सब लोग को मार मार के उन लोगों का खून निकाल देता है। ये देखने के बाद जो चॉपर और स्टारफिश है वो दोनों वहीं पर ही जम जाते हैं। वो लोग कहते हैं कि कितना ज़्यादा कोल्ड वुमेन है, कितना ज़्यादा वायलेंट वुमेन है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि सब लोग सोफे में बैठते हैं। जो हची है वो कहता है कि मैंने पायरेट का बिजनेस छोड़ दिया। जो शेकी है वो कहता है कि अच्छा हुआ तुमने पायरेट का बिजनेस छोड़ दिया, एक असली बिजनेस है, एक ऑनेस्ट बिजनेस ही बहुत ज्यादा अच्छा है। उसके बाद जो शेकी है वो पूछती है कि केमी क्या तुम हाची का गर्लफ्रेंड हो? जो केमी है वो बहुत ज्यादा फ्लस्टर्ड हो जाती है और कहती है कि नहीं मैं उसका वाइफ नहीं हूँ, लेकिन उसके लिए बहुत ज्यादा टाइम है, मैं बहुत ज्यादा छोटी हूँ। और ये सुनने के बाद सब लोग हंस देते हैं और कहते हैं कि इतना ज्यादा कंक्लूजन में जंप क्यों कर रहा है। उसे देखने के बाद सब लोग बहुत ज्यादा खुश होते हैं। और उसके बाद जो शेकी है वो कहती है कि ठीक है मैं तुम लोगों के लिए जूस ला रहा हूँ। और जब वो अपने फ्रिज की तरफ देखती है, देखती है कि जो लूफी और स्केलेटन ब्रोक है दोनों ने मिलकर उसके फ्रिज के ऊपर हमला बोल दिया है, खाना निकाल के खा रहे हैं अपना फ्रिज समझ के। और ये देखने के बाद जो स्टारफिश है वो कहता है कि तुम लोग क्या कर रहे हो, उसके फ्रिज से खाना क्यों खा रहे हो, उन लोगों को नहीं छोड़ेगा। और उसके बाद जो शेकी है वो हंसती है, कहती है कि नहीं कोई बात नहीं, तुम लोग खाना खाओ, तुम लोग को अच्छा लग रहा है तो। और उसके बाद जो चॉपर है उसको लेके कॉटन कैंडी देता है। जो चॉपर है वो बहुत ज्यादा कॉटन कैंडी पसंद करता है और कहता है कि बहुत ज्यादा टेस्टी है, बहुत ज्यादा टेस्टी है। जो शेकी है वो कहती है कि ठीक है अब लाओ मेरे एक लाख बेरीज, ये जो कॉटन कैंडी है इसका प्राइस है एक लाख बेरीज। ये सुनने के बाद ही जो चॉपर है उसका फट जाता है और कहता है एक लाख, इतने पैसे, इतने पैसे तो नहीं है मेरे पास। वो रोने ही वाला था। जो शेकी है वो कहती है कि अरे मैं मजाक कर रही थी, कोई बात नहीं, तुम लोग ऐसे ही खाओ, तुम्हारा जो दोस्त है वो है हची और हची के दोस्त से मैं पैसा नहीं ले सकता। ये सुनने के बाद जो लूफी है वो कहता है कि तुम्हें पता है चॉपर कौन है, उसे क्या पसंद है। जो शेकी है वो कहती है कि मुझे देख के ऐसा नहीं लगता, लेकिन मैं बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव हूँ, मुझे ये भी पता है कि लूफी तुम कौन हो, तुम हो मंकी डी लूफी जिसका बाउंटी है थ्री हंड्रेड मिलियन बेरी। जो लूफी है वो कहता है कि तुम मुझे भी जानते हो। जो शेकी है वो कहती है कि तुम बहुत ज्यादा फेमस हो और तुमको लेके सब लोग आजकल चारों तरफ बात कर रहे हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि ये जो स्केलेटन है वो कौन है। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि जो स्केलेटन है वो चल सकता है, वो बात कर सकता है।
जो ब्रोक है वो खाना खा रहा था और बंद करके कहता है कि I am sorry for late introduction, मैं धीरे धीरे अपना इंट्रोडक्शन देता हूँ। मैं हूँ एक मरा हुआ इंसान जो कि जिंदा है। भाई उसका इंट्रोडक्शन खतरनाक है। और कहता है मेरा नाम है ब्रोक, मैं एक म्यूजिशियन हूँ और आपसे मिलके बहुत ज़्यादा खुशी हुआ। ये सुनने के बाद जो शेकी है वो कहती है कि बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और ब्रोक के चेहरे पे एक खाना लगा हुआ था वो लेके वो खा लेती है और जो ब्रोक है उसका हो जाता है। कहता है कि तुम तो ऑसम हो शेकी। और शेकी से थोड़ा सा परमिशन मिलने के बाद ही जो ब्रोक है वो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लेता है, कहता है कि तुम्हारा पैंट्स का कलर क्या है। जो शेकी है वो बता भी देती है। जो ब्रोक है वो कहता है कि तुम तो ऑसम हो, तुम बेस्ट गर्ल हो वन पीस का। अगले सीन में हम लोग शेकी को देखते हैं, वो कहती है कि क्या तुम लोगों ने सच में एनिस लॉबी पे वर्ल्ड गवर्नमेंट के साथ पंगा ले लिया था। जो लूफी है वो कहता है कि हाँ हम लोगों ने पंगा ले लिया था, ये बात सच है, लेकिन मैं तुम लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, मेरे दिमाग में है भी नहीं। और उसके बाद जो शेकी है वो कहती है कि तुम लोग अपने आप को बड़ा चढ़ा के नहीं बोलना चाहते, तुम लोग तो बहुत बिग शॉट हो। और उसके बाद वो कहती है कि मुझे पता है कि तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो, मुझे बोलने की जरूरत नहीं, तुम लोग तुम्हारे दोस्तों को लेके यहाँ पर आए हो ताकि तुम लोग कोटिंग कर सको, तुम लोग फिशमैन आइलैंड पे जा सको। ये सुनने के बाद सब लोग चौंक जाते हैं, सब लोग पूछते हैं कि शेकी तुम्हें कैसे पता चला कि हम लोग यहाँ पर कोटिंग करने के लिए आए हैं। जो हाची है वो कहता है कि जो शेकी है वो भी पहले एक पायरेट हुआ करती थी, इसलिए शायद उसने गेस कर लिया। जो लूफी और बाकी के लोग हैं सब लोग फिर से चौंक जाते हैं, कहते हैं कि तुम भी पायरेट हुआ करते थे। जो शेकी है वो कहती है कि चालीस साल पहले ही मैंने वो काम छोड़ दिया था। सब लोग फिर से चौंक जाते हैं और कहते हैं कि चालीस साल पहले तुम्हारा उम्र कितना है, तुम्हें देख के तो ज़्यादा उम्र की लगती भी नहीं है। तो जो शेकी है वो कहती है कि लगता है तुम लोगों का जो कोटिंग का काम है वो नहीं हो सकता, क्योंकि जो रेली है वो घर पे नहीं है। यह सुनने के बाद सब लोग थोड़े से टेंशन में पड़ जाते हैं और कहते हैं कि जो क्राफ्ट्समैन है वो यहाँ पर नहीं है। जो शेकी है वो कहती है कि लगता है वो किसी ग्रोव आइलैंड पे है, वहाँ पर मस्ती मजाक कर रहा है। सब लोग कहते हैं कि तो हम लोग यहाँ पर वेट करेंगे, लेकिन जो शेकी है वो कहती है कि वो भी नहीं हो सकता, तो तुम लोगों को शायद एक डेढ़ साल वेट करना पड़े, क्योंकि वो बहुत ही देर देर में यहाँ पर आता है। और ये सुनने के बाद सब लोग कहते हैं कि ये तो नहीं हो सकता, तुम लोग बताओ कि वो कहाँ पर है, हम लोग जाके ले आएंगे। जो शेकी है वो कहती है कि तो अगर मुझे एक गेस करना पड़े तो मुझे लगता है कि एक से लेके उनतीस नंबर आइलैंड पे वो मिल जाएगा, तुम लोग सर्च कर सकते हो। ये सुनने के बाद जो चॉपर है वो कहता है कि इतने सारे आइलैंड, लेकिन ये सारे के सारे तो लॉलेस आइलैंड का पार्ट है, वहां पर बहुत ज्यादा खून खराबा होता है, वो बुढ़ा आदमी जिंदा होगा ना। और ये सुनने के बाद जो शेकी है वो कहती है कि वो भी पहले एक पायरेट हुआ करता था, कुछ भी नहीं होगा। और ये सुनने के बाद जो लूफी है वो भी चौंक जाता है, कहता है कि जो क्राफ्ट्समैन है वो भी एक पायरेट हुआ करता था। जो शेकी है वो कहती है कि मुझे अगर कोई और गेस करना पड़े, मुझे लगता है कि वो शबोंडी पार्क पे है। और ये सुनने के बाद ही जो लूफी है वो कहता है कि जहाँ पर वो अम्यूजमेंट पार्क है हम लोग वहां पर जा रहे हैं उसे ढूंढने के लिए। सब लोग बहुत ज्यादा खुश होते हैं, जो केमी है वो भी खुश होती है। सब लोग कहते हैं कि हम लोग जा रहे हैं शबोंडी पार्क पे। जब सब लोग बहुत ज्यादा मजे कर रहे थे, जो शेकी है वो कहती है कि तुम लोगों को ध्यान से रहना पड़ेगा। सब लोग चुप हो जाते हैं। जो शेकी है वो फिर से कहती है मेरा जो इन्फॉर्मेशन नेटवर्क है उससे मुझे ये पता चला है कि तुम लोगों को छोड़ के भी यहाँ पर ग्यारह लोग हैं जिन लोगों का बाउंटी हंड्रेड मिलियन से ऊपर है। सब लोग बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं। सब पूछते हैं कि इस आइलैंड में ऐसे ग्यारह लोग हैं जिन लोगों का बाउंटी हंड्रेड मिलियन बेरी से भी ऊपर है। सब लोग बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं। जो शेकी है वो कहती है हाँ ऑफकोर्स, जो लूफी और जोरो उन दोनों को छोड़ के भी नौ ऐसे लोग हैं जिन लोगों का बाउंटी हंड्रेड मिलियन बेरी से ज्यादा है।
और उसके बाद वो पूछती है कि तुम लोगों ने सात रूट में से एक रूट लिया है ना ग्रैंड लाइन में आने के लिए, जो लूफी है वो कहता है हाँ। और उसके बाद जो शेकी है वो कहती है कि बाकी के जो लोग हैं वो लोगों ने शायद दूसरे पथ को लिया है और शायद तुम्हारे भी रास्ते को क्रॉस किया है और सारे के सारे रास्ते आके इस आइलैंड पे जाके मिलते हैं, क्योंकि यही एक आइलैंड है जहाँ पर आने के बाद तुम रेड लाइन को क्रॉस कर सकते हो। इसलिए वर्ल्ड के जितने सारे रुकीज है सब लोग एक जगह पे इकट्ठे हुए हैं और इस आइलैंड में ग्यारह लोग हैं जिसका बाउंटी हंड्रेड मिलियन बेरी से भी ज़्यादा है। और उसके बाद वो कहती है कि किड, लूफी, हॉकिंस, ड्रेक, लॉ, ऐसे जो नाम है इनका नाम हमेशा न्यूज़पेपर पे आता है। ये लोग बहुत ज़्यादा खतरनाक है। जो लूफी है वो कहता है कि मैं न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता। ये सुनने के बाद जो शेकी है वो कहती है कि लेकिन तुम्हारा जो राइवल है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन होना भी चाहिए, क्योंकि इन्फॉर्मेशन ही एक तरह का वेपन है। और उसके बाद जो शेकी है वो कहती है कि अगर मैं बाउंटी का कंपेयर करता हूँ तो लूफी तुम्हारा बाउंटी सेकेंड है, मतलब तुमसे भी ज़्यादा शक्तिशाली बाउंटी वाला बंदा इस आइलैंड में है। ये सुनने के बाद जो चॉपर है वो भी चौंक जाता है और कहता है लूफी से भी ज़्यादा बाउंटी वाला बंदा इस आइलैंड में है, मतलब वो बंदा तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा। अगले ही सीन में हम लोग ग्रोव 24 का एक रेस्टोरेंट का सीन देखते हैं जहाँ पर एक लड़की बहुत ज़्यादा खाना खा रही है और वो चिल्लाती है और कहती है कि और भी ज़्यादा खाना लाओ और पिज्ज़ा लाओ, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगा है, बहुत सारा खाना ले आओ। और उसके जो सबऑर्डिनेट है वो लोग कहते हैं कि खाना आ रहा है, रेस्टोरेंट के जो लोग हैं वो लोग खाना बना रहे हैं, लेकिन उसके लिए भी थोड़ा सा टाइम चाहिए, हम लोग को थोड़ा सा टाइम दे दो। इस लड़की का खाने का स्टाइल देखने के बाद उस रेस्टोरेंट में जितने सारे लोग हैं सब लोग कहते हैं कि इतना खाना उसके पेट में जा रहा है, लेकिन कहाँ पर जा रहा है, ये लड़की तो बहुत ज़्यादा थीन है। वहाँ पर एक और बंदा है वो आराम से खाना खा रहा है और कहता है कि इस लड़की को कोई भी मैनर्स नहीं है। और ये देखने के बाद उसके जो सबऑर्डिनेट है वो लोग कहते हैं फादर हम लोग को ऐसा नहीं करना चाहिए, अगर हम लोग यहाँ पर फाइट करते हैं तो जो मरीन है वो लोग आ जाएंगे। लेकिन हम लोग देखते हैं कि वो बंदा अपने ही सबऑर्डिनेट के आंखों में जो चाकू है वो घुसा देता है और कहता है कि मेरे को मत सिखा मुझे क्या करना है। और ये जो बंदा है इसका नाम है कपने गैंग बेजी। इस बंदे के ऊपर 138 मिलियन बेरी का बाउंटी है। और जो लड़की बहुत ज़्यादा खाना खा रही है उसका नाम है ज्वेलरी बॉनी, वो भी एक पायरेट क्रू का हिस्सा है, एक्चुअली उसके पायरेट क्रू का कैप्टन ही है वो। और उसके ऊपर 140 मिलियन बेरी का बाउंटी है। लेकिन वो लोग यहाँ पर फाइट नहीं करते, वो लोग रेस्टोरेंट पे आए हैं खाना खाने के लिए, लेकिन दोनों का डेस्टिनेशन है न्यू वर्ल्ड। नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि एक वेटर के साथ एक पायरेट का धक्का लग जाता है, उसका जो खाना है उस पायरेट के पैंट में लग जाता है। वो तलवार निकाल लेता है उसको मारने के लिए, लेकिन उसका जो कैप्टन है वो उसे रोक देता है और कहता है कि मारने की ज़रूरत नहीं। और जिस बंदे ने रोका है वही उस पायरेट क्रू का कैप्टन है जिसका नाम है हॉकिंस, और इसके ऊपर 249 मिलियन बेरी का बाउंटी है और ये बंदा एक मैजिशियन है। अगले ही सीन में हम लोग एक और रेस्टोरेंट का सीन देखते हैं जहां पर दो कैप्टन बैठ के आमने सामने खाना खा रहे हैं। एक कैप्टन पूछता है कि ये गधा जैसा दिखने वाला बंदा कौन है, उसके जो लोग हैं वो लोग कहते हैं कि इसका नाम है कैप्टन अपो। और उसके बाद ही हम लोग देखते हैं कि जो अपो है वो दूसरे कैप्टन को गुस्सा दिलाता है फाइट करने के लिए। और हम लोग देखते हैं कि जो दूसरा पायरेट कैप्टन है वो उसके साथ फाइट करने के लिए निकल भी जाता है, रेस्टोरेंट को तोड़ फोड़ देता है। और जो कैप्टन अपो है वो कहता है कि क्या हमारे साथ अभी फाइट करना पड़ेगा, अभी इस फाइट को बचा के रखो, हम लोग न्यू वर्ल्ड पे जाके फाइट करेंगे। और ये जो कैप्टन अपो है जिसका नाम है स्क्रैचमैन अपो, इसका बाउंटी है 198 मिलियन बेरी।
ऑलमोस्ट 200 मिलियन बेरी। और उसके बाद हम लोग दूसरे कैप्टन को देखते हैं, उसका नाम है कैप्टन कीड। और ये कैप्टन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और वो कहता है कि मैं तेरे को अभी ख़त्म कर दूंगा। और इसके ऊपर बाउंटी है 315 मिलियन बेरी, जिसका बाउंटी लूफी से भी ज़्यादा है। और कहता है मैं तेरे को नहीं छोड़ूंगा। ये वाला सीन भी यहीं पर कट हो जाता है। हम लोग दूसरे सीन पे देखते हैं, वहाँ पर भी कुछ कैप्टन कुछ पायरेट फाइट कर रहे हैं और एक पायरेट बैठ के उन दोनों का फाइट देख रहा है, मजे ले रहा है। हम लोग देखते हैं कि दोनों ही पायरेट एक दूसरे के खिलाफ चले जाते हैं। एक पायरेट के हाथ में एक बहुत बड़ा लोहे का स्तंभ है, दूसरे के हाथ में सौ है। दोनों ही फाइट करने वाले थे, एक दूसरे के ऊपर अटैक करने वाले थे, लेकिन तभी वहां पर एक और तीसरा बंदा आ जाता है और दोनों का फाइट रोक देता है और कहता है कि अगर तुम लोगों को फाइट करने की इतना ही ज्यादा चुल मची है तो न्यू वॉल पे जाके फाइट करना। और दोनों ही फाइट करना बंद कर देते हैं। जो तीसरा बंदा आता है उसका नाम है ड्रेक, उसके ऊपर 222 मिलियन बेरी का बाउंटी है। और जो पायरेट एक लोहे के स्तंभ के साथ फाइट कर रहा था, जो स्काइपिया का एक बंदा है जिसका नाम है उरुजी, उसके ऊपर 180 मिलियन बेरी का बाउंटी है। और ये बंदा मैड मॉन्क के नाम से भी जाना जाता है। और उसका जो ओपोनेंट था जो कि एक मास्क पहन रहा है उसका नाम है किलर, और उसके ऊपर बाउंटी है 162 मिलियन बेरी का। तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि सब लोग अपने अपने लोगों को लेके जा रहे हैं प्रिपेयर होने के लिए न्यू वर्ल्ड पे जाने के लिए। वहां पर एक पायरेट बैठा हुआ था जिसका नाम है ट्रुफॉलगर लॉ, और वो कहता है ड्रेक तुमने कितने सारे लोगों को मारा है, और ये जो ट्रुफॉलगर लॉ है इसके ऊपर बाउंटी है 200 मिलियन बेरी का। और ये सब कुछ एक्सप्लेन करने के बाद जो शेकी है वो कहती है कि बहुत सारे पायरेट ग्रैंड लाइन में घुसा था, बस इतने सारे पायरेट ही है जो कि काउंटेबल है, जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, और बहुत सारे लोग अभी रेड लाइन को क्रॉस करने वाले हैं। मुझे पता है कि जो न्यू वर्ल्ड है वहाँ पर बहुत ज़्यादा झमेला होगा, बहुत ज़्यादा फाइटिंग होगा, तो तुम लोग ध्यान से रहना। लेकिन जितने सारे पायरेट है उनमें से लूफी तुम्हारा बाउंटी सेकेंड है, जो कैप्टन कीड है उसका बाउंटी है 315 मिलियन बेरी, और मुझे लगता है कि वो तुमसे भी ज़्यादा स्ट्रांग है। लेकिन उसने एक ख़राब चीज़ किया, उसने जो सिविलियन है, जो नॉर्मल लोग है, उन लोगों के ऊपर भी बहुत सारा हमला किया, बहुत सारे लोगों को मार डाला। इसलिए मैं उन लोगों को सपोर्ट नहीं करता। मेरा फुल सपोर्ट है, हंड्रेड परसेंट सपोर्ट है तुम्हारे ऊपर मंकी डी लूफी। लूफी ये सब कुछ सुनने के बाद वो कहता है कि मेरे को फर्क नहीं पड़ता किसका पावर कितना ज़्यादा है या फिर किसके पास कितना ज़्यादा संपत्ति है, मुझे तो बस मज़ा करना है, मैं तो मज़े करने के लिए ग्रैंड लाइन पे आया था। तो ये सुनने के बाद जो लूफी है वो कहता है कि अगर यहाँ पर इतने सारे डेंजरस खतरनाक लोग हैं, इतने सारे पावरफुल पायरेट है, तो जो ओल्ड क्राफ्ट्समैन है वो डेंजरस पोजीशन में तो नहीं पड़ जाएगा। अगर किसी डेंजरस सिचुएशन में वो पड़ गया तो हम लोग क्या करेंगे। तो जो शेकी है वो कहती है कि टेंशन मत करो, जो ओल्ड क्राफ्ट्समैन है वो मेरा हस्बैंड भी है और वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। अगर तुम सब लोग एक साथ मिलके भी उसके ऊपर हमला करते हो तो उसको हरा नहीं पाओगे, उसका बाल भी बाका नहीं कर पाओगे, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, वो एटलीस्ट तुम लोगों से सौ गुना ज़्यादा स्ट्रांग है। और शेकी का ये स्टेटमेंट सुनने के बाद जो लूफी और बाकी के लोग हैं सब लोग बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं। वो लोग सोचते हैं कि एक ओल्ड क्राफ्ट्समैन जो कि बहुत ज़्यादा एज भी हो चुका है, उससे ज़्यादा ज़्यादा पावर भी नहीं बचा होगा, लेकिन उसके बाद भी वो हम लोगों से सौ गुना ज़्यादा स्ट्रांग है, वो कितना ज़्यादा स्ट्रांग है। और इसी पॉइंट पे ये वाला एपिसोड खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Lacking all emotion.